दोस्तों, Israel फिलिस्तीन संघर्ष की कहानी कोई नई नहीं है। अभी दो दिन पहले ही इजरायली ट्रूप्स ने al aqsa mosque में सर्च ऑपरेशन की थी, जिसके दौरान गोलीबारी हुई एंड उसके बाद अब फिलिस्तीनियों ने Lebanon एंड Hamas की मदद से रिटेलिएशन में चौंतीस रॉकेटों की बारिश कर दी, जिसका इफ़ेक्ट Israel पर बहुत गहरा पड़ा है। सो, डिस्कस करेंगे इन डिटेल्स, बट सबसे पहले हम जानते हैं Israel एंड फिलिस्तीन का इतिहास एंड क्या वजह है कि मिडल ईस्ट के ये देश कभी भी शांत नहीं रहते हैं। इसके लिए आपको Israel की ज्योग्राफी समझनी पड़ेगी। वास्तव में Israel एक छोटी सी कंट्री है जिसके नॉर्थ में Lebanon, साउथ में इजिप्ट, ईस्ट में जॉर्डन एंड सीरिया जैसे देश हैं, जबकि पश्चिम में मेडिटेरेनियन सी है। Israel अपने चारों ओर अरब कंट्रीज से घिरा हुआ है। अब चूँकि यहाँ इजरायली यहूदी हैं और फिलिस्तीन के लोग इस्लाम को मानते हैं, सो कॉन्फ्लिक्ट तो होंगे ही, जिनमें पड़ोस के देश फिलिस्तीन को सपोर्ट करते हैं। बात है नाइनटीन्थ सेंचुरी के लास्ट में 1897 की, जब फिलिस्तीन में रह रहे यहूदियों को काफी टॉर्चर किया जाने लगा एंड इसके विरोध में ज़ायनिस्ट मूवमेंट की शुरुआत हुई। इस मूवमेंट में यहूदियों को सफलता मिली और फिलिस्तीन के विरुद्ध जाकर इन्होंने Israel की स्थापना करी थी। यहां तक तो सब सही चल रहा था, बट समय आया फर्स्ट वर्ल्ड war का, जब फ्रांस एंड ब्रिटेन ने साइक्स पिकॉट के नाम से एक गुप्त समझौता किया। और इस समझौते में यह था कि जैसे ही फर्स्ट वर्ल्ड war समाप्त होगा, फिलिस्तीन को ब्रिटेन अपने कब्जे में ले लेगा और ब्रिटेन ने Israel को एक देश बनाने को समर्थन देना शुरू कर दिया। अब बात आती है 1930 की, जब 1930 में जर्मनी में नाजियों का विस्तार हो रहा था और यहूदियों के साथ तो क्या ही कहें, बहुत अत्याचार हुआ है इन पर, जिसके कारण जर्मनी और आसपास में रह रहे यहूदी लोग वापस Israel फिलिस्तीन में आकर बसने लग गए। लेकिन यहाँ भी अरब वासियों ने उन्हें तंग करना जारी रखा और यहीं से संघर्ष की शुरुआत हुई, जो आज भी जारी है। 1948 में फिलिस्तीन दो हिस्सों में बंट गया और Israel को एक स्वतंत्र देश घोषित कर दिया गया। लेकिन जो अरब कंट्रीज थे उन्होंने यूनाइटेड नेशंस के इस फैसले का विरोध किया। चलो अब हम 1948 से 2023 तक के इंसिडेंट्स को क्रोनोलॉजिकली देखेंगे। 1948 में Egypt, Iraq, Syria and Jordan इन चारों कंट्रीज ने एकजुट होकर Israel पर हमला किया, लेकिन Israel युद्ध जीता और Jerusalem को कब्जा कर उसे अपनी राजधानी बनाई। फिलिस्तीनियों को यहां पर काफी नुकसान हुआ था। फिर राइज होता है पैलेस्टीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन का, जिसका मुख्य मकसद होता है फिलिस्तीनियों को वहां पर फिर से बसाने की। एंड 1974 में इंडिया फर्स्ट गैर अरब कंट्री बना जिसने इस पीएलओ को मान्यता दी थी। नाउ अब बात आती है सिक्स डेज war इन 1967 की। तीन देश इजिप्ट, सीरिया एंड जॉर्डन ने मिलकर Israel पर हमला किया। इस बार भी Israel ही जीता और सीरिया के गोलन हाइट्स, जॉर्डन के West Bank and East Jerusalem तथा इजिप्ट के सिनाई एंड Gaza पट्टी वाले एरिया को कब्जे में ले लिया। 1979 में Israel एंड इजिप्ट के बीच एग्रीमेंट हुई और सिनाई फिर से इजिप्ट को सौंप दिया गया। Rise of terrorist organisation Hamas.
1987 में hamas नाम से एक कट्टर सुन्नी मुस्लिम संगठन का उदय हुआ, जो two state means Israel and फिलिस्तीन को नहीं मानता है। एंड दोनों के बीच अब तक उन्नीस सौ सत्तासी से 2005 तक करीब दो इंतिफादा हो चुके हैं। इंतिफादा का अर्थ है विद्रोह से, और इन्हीं संघर्षों का परिणाम है कि आज Israel इन सभी अरब देशों को अकेले आँख दिखा सकता है। एंड गाइस, भले ही इंडिया Israel को सपोर्ट ना करता हो, बट इंडियन डिफेंस सेक्टर में radar technology, drone and agriculture sector में Israel का एक बहुत बड़ा रोल है। एंड अभी रशिया की जो स्थिति है, होप कि वो Israel की ना हो, वरना इंडिया को एक बुरे वक्त का सामना करना पड़ सकता है। And this is what we as an Indian don't want. That's it for today. Stay connected with us. जय हिंद।